नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। राज्य व केंद्र सरकार की तरफ से बालिकाओं के लिए कई महत्वाकांक्षी योजना चलाई जा रही है। उन्हीं में से एक ये महत्वाकांक्षी योजना है जिसका नाम है balika samridhi yojana. इस योजना के माध्यम से जन्म से लेकर पढ़ाई तक सरकार उठाएगी खर्च, ऐसे मिलेगा आपको योजना का फायदा, यानी किस प्रकार से आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं, कैसे आवेदन किया जाता है, किन डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता होने वाली है, सभी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से डिटेल वाइज में आपको मिलने जा रही है। आपके परिवार में यदि कोई कन्या है, बालिका है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और केंद्र सरकार की इस योजना के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वह डिटेल वाइज में आपको दे देते हैं। केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से बच्चियों के लिए समय-समय पर कई बड़े महत्वाकांक्षी योजनाएं चलाई जा रही हैं। इन योजनाओं के जरिए सरकार की यही कोशिश रहती है कि बच्चियों के भविष्य को बेहतर बनाया जा सके और उनके जीवन स्तर को सुधारा जा सके। ऐसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई यह एक महत्वाकांक्षी योजना है। ऐसी स्कीम जिसका नाम है balika samridhi yojana. इस योजना के माध्यम से सरकार बच्चियों के जन्म से लेकर उसकी शिक्षा तक के लिए आर्थिक सहायता प्रदान करती है। Balika samridhi yojana को केंद्र सरकार की महिला और बाल विकास विभाग की तरफ से बच्चों के लिए साल उन्नीस सौ सत्तानवे में लॉन्च कर दिया गया था। इसका फायदा गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले यानी कि बीपीएल, जिसका बीपीएल कार्ड है या आप समझ सकते हैं बीपीएल परिवार में जन्म लेने वाली बेटियों को दिया जाता है।
Balika samridhi yojana के अंतर्गत बच्चों के जन्म से लेकर उसकी शिक्षा तक के लिए सालों तक आर्थिक सहायता सरकार करती है। सबसे पहले बेटी के जन्म पर मां को डिलीवरी के बाद पाँच सौ रुपये की आर्थिक सहायता की जाती है। फिर इसके बाद बच्चों की कक्षा दस तक की पढ़ाई के लिए सरकार की तरफ से हर पड़ाव पर कुछ रुपए की वित्तीय सहायता की जाती है, जैसे कि कक्षा एक से लेकर तीन तक तीन सौ रुपये सालाना, कक्षा चार के लिए पाँच सौ रुपये, कक्षा पाँच के लिए छः सौ रुपये, कक्षा छः और सात के लिए सात सौ रुपये सालाना, कक्षा आठ के लिए आठ सौ रुपये, कक्षा नौ और दस के लिए एक हज़ार रुपये सालाना सरकार की तरफ से दिए जाते हैं। सीधे ये बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। योजना का नाम और डॉक्यूमेंट, यानी कि योजना का लाभ लेने के लिए किन डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता होने वाली है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, ये सभी इन्फॉर्मेशन आपको आगे मिलने जा रही है। तो चलिए सबसे पहले डॉक्यूमेंट के बारे में जान लेते हैं। योजना का यदि आप लाभ लेना चाहते हैं तो आपके पास कुछ महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स यानी कि दस्तावेज होना ज़रूरी है। कौन कौन से वह दस्तावेज है तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, राशन कार्ड होना चाहिए, जन्म प्रमाण पत्र होना चाहिए, माता पिता का पहचान पत्र, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र और बैंक पासबुक की इंफॉर्मेशन आपको देनी होगी। इसी के साथ साथ पा यानी कि जो पासपोर्ट साइज फ़ोटो है वे भी आपके पास होने चाहिए। तो ये सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, तभी आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। अब बात करते हैं आवेदन कैसे करें, हाउ टू अप्लाई. योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन ऑफलाइन आवेदन करने के लिए नज़दीकी आंगनबाड़ी केंद्र और स्वास्थ्य सेवा केंद्रों में जाकर आप फॉर्म भर सकते हैं और यहाँ से आप ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब जो आपको फॉर्म दिया जाएगा वह आंगनबाड़ी केंद्र या स्वास्थ्य सेवा केंद्र से आप प्राप्त कर सकते हैं और भरकर आपको जमा करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ग्रामीण और शहरी लाभार्थियों के फॉर्म अलग-अलग होते हैं। अब कैसे आवेदन किया जाता है ये भी हमने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है। कहाँ से आपको ये फॉर्म मिलेगा ये भी हमने आपको बता दिया है। केंद्र सरकार की योजना है, सभी राज्य में यह योजना चलाई जा रही है।
आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में आकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।